तो यह था हमारा स्टेची ओफ लिवर्टी का टूर स्टेची ओफ लिवर्टी भी नियॉर्फ में है तो हम यहां आ गए थे हमारी एक मुरात्तुपूरी हो गई चलिए हालो नमस्तियात आप शश्यकर जैहिंद मेरा नाम मिराजी तुद्धी स्वागत है आपका MP13RV चैनल यूट्यूब कर तो आज हम जाने वाले हैं स्टेची ओफ लिवर्टी का टूर पारिस में हाला कि बारिस बंद हो गई है तो फिल्हाल आ गए है रैडिशन वाली गली मतलब में रोड है यह थोड़ा सा इसके हमने है पार और इस तरह से जिसलिए लड़की ने रोड़क्रॉस किया प्रप्य करें करें यह बहुत ही बतरनाक है अगया है हाइवे और जैअग रहा मुंबई हाइवे कहते हैं तो आज हो रही है बारिस दिनों से बंद थी लेकिन अभी आखरी के 3-4 दिनों से बारिस हो रही है और आज तो मतब आज की जो रात बीत गई है उस रात में काफी वारिष हुई है और अभी दिन भर से वारिष हो रही है तो हमने सुचा क्यों ना आपको एक वीडियो दिखा जाए जहां कि बारिष के नजारे से रूबरू कराया जाए तो फिलहाल हूँ मैं आज बुलेट 500 CC तो आज एक जो इसका रहेगा जो पताता हूं आपको इसके बारे में अधिक जानकारी जानकार करा कि वीडियो खेख के वारे में आपको आपको ब electrify के इसकी you जानकारी से जानकारी ंनल तो स्वाहिवान कदर्दान महरवान असुष्टक ले खेद है क्योंकि हमारी चपल और आपको बता दे के हम राइडिंग जो है चपल में कर रहे थे तो अब जिसे रिपेर करेंगे और एक मची होने के भी ख्याती हो पाएगी को नहीं चलिए प्रयास करेंगे तो क्यों नहीं होगी और यह हो बनाई हो राजी दुएदी को चपल साही हो गई उनकी यहां से आप देख पा रहे हैंगे पुछ पहाड़ी है लेकिन अभी बादलों के कारण छिप गई है तो आज फिर लगी है ट्रकों की चड़ी तो ठेडी कोण अभी अभी हम किसी का फोन ने उठाएंगे अजय कोण जंगने आई हैंगे बनाई है सो यहां पर खड़ी है बाइक जिसका अपने थमनेल और टाइटल देखा यह देखिए बुलेट जो है 500 CC और यह मतलब यह ओरिजिनल बुलेट होती जो 350 आती है इसमें भी एक वर्जन आता है 350 उसमें डिफरेंस यह रहता है कि यह आपने देखा होगा यह देखिए यह टायर जो है इसका काफी ज्यादा मोटा है और वो जो 350 आती है उसका टायर थोड़ा सा पतला रहता तो डिफरेंस ज्यादा तर यही रहता है इस बाइक में और बाकी तो स्मूथ है और फिलहाल बहुत ही अच्छी चल रही है आपको पता ही है कि हम जो है पबलिक टांसपोर वाले ट्रेवल करते हैं चीपेस वे में आप लोगों को दिखाता हूं इसलिए ज्यादा इस बाइक के बारे में बताना थोड़ा सा मेरे लिए मुश्किल है क्योंकि आप लोग मेरे ही साब से मुझसे जादा जानते होंगे और यह बाइक आप सोच रहोंगे यह बाइक कहां से आ लेकिन अभी तो कुछ पॉसिबिल्टीज है नहीं क्योंकि अभी इतना पैसा है नहीं कि अपन सबादो 2,500,000 रूप है क्योंकि आसपास आती है यह बाइक तो हां बिलकुल यह मेरी बाइक नहीं है मेरे एक फ्रैंक की है और मैंने मैं मतलब घूमने निकला सा इस से बहुत अच्छा मौसम हो रहा है आप देख सकते हैं तो मैंने सूचा क्यों आप लोगों को भी बताया जाए यहां पर नजा रहे थे फोटो अगेरा खिची और यह देखिए कितना मस लग रहा है दोनों साइट से ग्रीन यह आपको लोनावला और पुने जैसा हाईवे लगेगा क क्योंकि यहां पर देखिए आप दोनों साइट से हाईवे जा रहा है और यहां उचाई पर खड़ा हुआ हुआ है तो यह लोकेशन अगर जाना है यहां पर लिखिया जाएगी यह इंदो राव से जब हम हाईवे पकड़ते हैं उस साइड आता है अगर आपको बता दूं अगर इंस्टाग्राम और फेश्बूक में आप अगर फाल नहीं किया है तो यह हैं इसरी फोटोस यहां unten manger किए प्लीज रिक्वेस्ट हिए यहां पर डालान है और यहां पर देखिए एक फोटो लेता हूं रुको कि पर यह कुण चाड़ा के लेगे कि हम क्रॉस कर रहे हैं फिलाल हाइबे को अब यह बहुत ही खतरनाक होता है मैंने इसलिए करके दिखाया था कि आप न करें कितना खतरनाक होता आपने देख लिया होगा तो धन्यवाद हमें इसी तरह साहेता करते रहते हैं लोगों की आप आगे बढ़ाई यह इस वीडियो को शेर कीजिए लाइक कर दीजिये इस वीडियो को और शेर कर दीजिए मुझे पता है आप मेंसे कोई नहीं करेगा पर फिर भी मेरा बोलना तो फ़र्ज है ना कि मत्रा बिनाया उसको तो फ्रेंज हम आ चुके हैं फिलाल नीयोक में स्टेची ओफ यूनिटी के सामने आप देख सकते हैं सारे माफ किजिए का स्टेची ओफ लिवर्टी है आपर और आप देख सकते हैं हमारे सामने है स्टेची ओफ लिवर्टी नियॉक में तो मलाक है गाईज यह इंदौर में है हाईवे इंफरस्ट्रेक्टर प्राइवेट लिम्टेट का और यह नियॉक सिटी है जहां पर हम हैं और काफी खुबसूरत इस्टेची बनी हो यह बहुत है और यह देख सकते हैं आप दोनों साइट कॉलोनी है और गाड़ी भी हम अंदर ही लिया है तो यह था हमारा स्टेची ओफ यूट माफ कीजिएगा स्टेची ओफ लिवर्टी का टूर यहां पर है नियॉक सिटी में और आपको पता होगा ऑफिशियल स्टेची ओफ लिव सब्सक्राइब कर लिए तो इसी के साथ वीडियो का समापन समारो करना चाहिए हमें लगता है इस ब्लॉक की एंडिंग होती है चाहे के साथ हम पहुंच गया है फिलाल